जै जै श्री राम जै जै हनुमान भक्त जनों तुलसी दास जी द्वारा रचित श्री राम चरित मानस में सबसे सुन्दर तसंग आता है सुन्दर काल का जी हां यह सुन्दर कांड परम राम भक्त श्री हनुमान जी की अनेक अनेक लीलाओं का वर्णन करता है कहते हैं सुन्दर कांड को पढ़ने सुनने एवं गाने से भक्तों को पूरी रामायन पढ़ने का शुब भल प्राप्त होता है तथा साथ ही साथ हनुमान जी और प्रभूश्री राम जी की कृपाएं फ्राप्त होती है तो आईए पवित्र पावन सुन्दर कांड का संगीत मैश्रमन इस सरलवाणी में सुनते हैं एक बार फिर मेरे साथ बोलिये बोलिये भगवान शुरी राम चंदर जी महराज की बुली शुरी हनुमान जी महराज की रामायन में सबसे सुन्दर रामायन में सबसे सुन्दर भगतों सुन्दर कांड है श्री हन्मत की लीलाओं का करता ये गुणकान है रामायन में सबसे सुन्दर भगतों सुन्दर कांड है श्री हन्मत की लीलाओं का करता ये गुणकान है रामायन में सबसे सुन्दर मा सीता को खोचते खोचते श्री हन्मान जी अंगत जाम्मत जी और अन्यवीर सागर तट पर आ पहुँचे जाम्मत के याद बिलाने पर श्री हन्मान जी को उनका बल याद आ जाता है और वे प्रभुराम जी की मुद्रिका को मुख में डाल कर पवन वेक से उड़कर सागर पार करने को निकल पड़ते हैं मार्ग में उन्हें सुर्सा नामक राक्षसी मिलती है जिसे देवताओं ने आहार का वरदान दिया हुआ है देवताओं के वरदान का मान रखते हुई श्री हन्मान जी उसके पेट में से होकर निकल आते हैं सुर्सा उनकी चतुराई से अतिप्रसन्न होती है और उन्हें विजय होने का आशिरवाद देती है। उड़ते उड़ते हनुमान जी लंका नगरिया पहुचते हैं कि क्या देखते हैं द्वार पर लंकिनी पहरा दे रही है। श्री हनुमान जी जियों ही लग रूप बना कर भीतर प्रवेश करने लगते हैं कि लंकिनी उनका मार्ग रोपकर उनसे युद्ध करने लगती है। मारी लात मुष्ठिका की मारी लंकिनी धरा पे गिर आई जाओ राम के काज कराओ हनुमत से वो बत लाई। हनुमान के हाथों मर के मुक्ती उसने पाई है। लंका भीतर हनुमत आए अखियां फिर चौंदाई है। सीया मा का पता न पाई। सीया मा का पता न पाई। पहरत में हनुमान है। श्री हनमत की लीलाओ का करता ये गुणगान है। रामायन में सबसे सुंगत, पुण तो सुंगर कान है, शीहन मत की लीला आओंता, करता ये गुणगान है, करता ये गुणवान है, रामायन में सबसे सुंगत लंका में घूमते घूमते अचानक उन्हें श्री राम नाम अंकित एक खुटिया दिखती है। सत्य जानने है तू वे ब्रहमन का रूप बना खुटिया में जाते हैं। तो वहाँ पर पापी रामन का श्री राम का परमभक भाई विभीषण को पाते हैं। दोनों में मैत्री हो जाती है और वही से हनुमान जी को मा सिया का पता प्राप्त होता है अशोग बाटिका में पहुँचकर श्री हनुमान जी मा सिया को प्रभू की मुंत्री का देकर उनका संदेश देते हैं और मासीता से वाधसल्य और धेर सारे वरदान प्राप्त करते हैं मासीता की अनुमती लेकर वो बग्या से फल तोड़कर खाने लगते हैं जिससे उनका राख्षसों से भैंकर युद्ध हो जाता है जिसमें रावन का पुत्र अक्षे कुमार भी उनके हाथों मारा जाता है अब रावन का परम प्रतापी पुत्र मेग नाद उन्हें पकल कर अपने पिता रावन के पास ले जाता है शीता मा को वापस कर दो हनुमत ये समझाते हैं सुनी बात हनुमत की रावन क्रोध में आ जाते हैं पेल पोरी पट बांद पुनी फिर पूँच में आग की लगवाई अनुमत ने भी राम बोल के सारी लंका जलवाई गूंज रहा लंका में देखो हाँ गूंज रहा लंका में देखो वगतों जैश्री राम है श्री अनुमत की लीलाओं का करता ये गुणगान है करता ये गुणगान है रामायन में सबसे सुन्दत, पुन तो सुन्दर कान, शीहन मत के लीला आउता, करता ये गुण गान, करता ये गुण गान, रामायन में सबसे सुन्दत श्री हनुमान जी ने जै जै श्री राम का उद्धोश करते हुए, सारी लंका को अपनी जलती हुई पूँच से जला दिया, इधर हनुमान जी जै श्री राम बोलते जाते, उधर लंका में हाहाकार मचता जाता, एक विभीषण की कुटिया को छोड़, सारी लंका जल कर सनमुख फिर आते हैं और निशानी स्वरू उनकी चूडा मणी लेकर जै श्री राम का उधोश करते हुए रामा दल में लोट आते हैं प्रभू श्री राम सीता का संदेश प्राप्त करते हैं तो हनुमान को फिदे से लगा लेते हैं और उन्हें भरत समान भाई बताते हैं अ प्रभू की सेना सागर तट पर आप पहुँची है तीन दिनों तक करी तफस्या फिर भी सागर ना माना श्री राम ने अगनिवान फिर अपने धनुश पर ठाताना शमा मांग ली सागर ने और ये उपाए थे बतलाए नल और नील के हाथों सागर पर से तू को बंधवाए शिला तेर गई सागर में शिला तेर गई सागर में जिस परतो लिखा श्री राम है श्री हनमत की लीलाओं का करता ये गुणगान है रामायन में सबसे सुन्दर तो सुन्दर कान है श्री हनमत की लीलाओं का करता ये गुणगान है रामायन में सबसे सुन्दर सागर पर सेतु बांध राम सेना लंका तटपरा पहुँची रामन का भाई विवीशन तो पहले ही रामा दल में सम्मिलित हो चुका था आज रामन सेना का संचालन मेगनात कर रहा है और इधर राम सेना का नेत्रत्व लक्ष्मन जी कर रहे है दोनों योधाओं में घंगोर भयन कर युद्ध हुआ कि तभी मेगनात ने शक्ति प्रहार से लक्ष्मन जी को मुर्चित कर दिया विवीशन के कहने पर लंका नगरी से श्री हनुमान जी वैद्य सुशेण को लियाए वैद्य जी के बताय नुसार श्री हनुमान जी पवन वेग से उड़कर हिमालय परवत स्रंकला से संजीवन भूटी वाला द्रोणा गिरी परवती उठालाए संजीवन ग्रहन करते ही लक्ष्मन जी जीवित हो उठे और पूरे रामा दल में जै श्री राम और जै हनुमान जी की जैकार होने लगी बूटी वाला परवत लाए प्राण लखन के राखे थे काम काज करने में हनुमत भगतों सबसे आगे थे भरत समान बताए राम जी उनको हिर्द लगाए थे जेम के आसो भक्त और भगवान के आखों आये थे राम चरन में बैठ गए थे बगतों फिर हनुमान है श्री हनमत की लिलाओं का करता ये गुणगान है राम आयर्ण में सभ से सुन्दक भगतों सुन्धरिकान है शीहत्मत की लीलाओं का करता ये गुणगाल है करता ये गुणगाल है रामायन में सबसे सुन्दै रावण और राम जी के बीच घंगोर युद्ध हुआ भक्तों और रावण का अंकर प्रभूश्री राम जी ने मा जानकी को उनकी कैद से छुड़ाया और भाता लक्ष्मन अपनी पत्नी सीता और अनेकानेक योध्धाओं के साथ पुष्पक विमान चड़कर अयोध्या आ गए भाई भरत ने विधी विधान से राम जी का राज तिलक करवाया अयोध्या नगरी ने दीप जलाकर सारे नगर में दीपावली मनाई देश देश आंतर के राजाओं ने राम जी और सीता जी को अनमोल उपहार दिये विभीषण ने भी अनमोल रतनों की माला मा सीता को भेट स्वरूर दी जो मा सीता जी ने हनुमत के कले में पहना दी और हनुमत को देखो माला का एक एक मन का तोड़ता जाता है और उसे फेटता जाता है विभीशन के पूछने पर हनुमान जी कहते हैं कि जिस माला में श्री राम नहीं वो माला भला मेरे किस काम की क्रोधवे विभीषण के ताना देने पर हनुमान जी क्या करते हैं आईए सुनाता हूँ लंका पती ने हसी उड़ाई आखों आसु भराई सीना चीर के रामसिया का दर्शन सब को करवाई राम नाम का चंदन अपने कनमन पे सब रंग डाला राम भगत कोई हुआ न होगा अनुमत तुम सामत वाला जिसकी श्वास श्वास में भगतों पस्ते प्रभु श्री राम है श्री हनुमत की लीलाओं का करता ये गुणगान है रामायन में सबसे सुन्दें रामायन में सबसे सुन्दें रामायन में सबसे सुन्दें